हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे चैनल जुगाड़ू किचन में। आज हम बनाने वाले हैं मटर और मशरूम की सूखी सब्ज़ी। आइए देखते हैं हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हमने लिया हुआ है 200 ग्राम मटर और 400 ग्राम के करीब मशरूम। इन दोनों को हम एक में ही डालकर उबाल लेंगे पाँच से सात मिनट के लिए। आप चाहें तो इसे कुकर में एक सीटी भी लगा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे रखा हुआ है और इसे अच्छे से उबलने देंगे। बीच-बीच में हम इसे चलाते भी रहेंगे। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर मशरूम और मटर दोनों उबलने लगे हैं और ये कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसे छान के अलग रख लेंगे। अब बढ़ते हैं हम अगले प्रोसेस की ओर। हमने यहाँ पे 250 ग्राम प्याज लिया हुआ है, दो टमाटर लिया हुआ है, तीन लाल मिर्च और एक बड़ा अदरक का टुकड़ा और साथ ही साथ 30 से 35 लहसुन की कलियाँ। हम इन सबको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के मिक्सी में डाल लेंगे। यहाँ पे हमने अदरक डाल लिया हुआ है और साथ में हम लहसुन भी डाल लेंगे। इसमें हमने दो दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग, एक बड़ी इलायची और एक छोटी इलायची डाल लिया है। इसे भी हम इसमें डालकर पीस लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लिया हुआ है। इसके बाद हमने एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है गैस पे और हम इसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल लेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए हम इसमें सूखी लाल मिर्च, तेज़ पत्ता और जीरा डाल लेंगे। जैसे ही ये खड़े मसाले चटक जाएं हम इनमें जो हमने तीन हरी मिर्च काट कर रखी हुई थी इसे भी डाल लेंगे और फिर हम इसमें डाल देंगे प्याज। और हमें प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है ताकि प्याज अच्छे से गल जाए। इसे हम अच्छे से चला लेंगे।
मसालों को हमने एक प्लेट में निकाल लिया है और इसमें हमने डेढ़ चम्मच जीरा, मिर्च और धनिया पाउडर डाल लिया है। ये हमने मिला लिया है तीनों को एक में। दो चम्मच हमने डाला हुआ है हल्दी पाउडर, हमने छोटे चम्मच का इस्तेमाल किया हुआ है। इसके अलावा हमने एक छोटी चम्मच मिर्च पाउडर डाला है और एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाला है। यहाँ पे प्याज हमारा धीरे धीरे भुन रहा है। प्याज अच्छे से गल जाए इसके लिए हमने प्याज में एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाला हुआ है हमने। नमक की मदद से प्याज काफ़ी अच्छे से गल जाता है, इसलिए हमने यहाँ पे नमक का इस्तेमाल किया हुआ है। अब थोड़ी देर के लिए हम प्याज को ढककर पकाएंगे। जब हमने इसका लीड हटाकर देखा तो प्याज को इस तरह से दिख रहा था, ये काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर का हो चुका है। अब हमने इसमें सारे मसाले को डाल देना है और थोड़ा सा पानी डाल देना है ताकि मसाले अच्छे से भुन जाएं। मसालों को आपने तब तक भूनना है जब तक इसमें से तेल ना निकलने लग जाए। मसाले का भुनना काफ़ी ज़रूरी होता है, नहीं तो सब्ज़ी का स्वाद ख़राब हो जाता है, इसलिए इस बात का ध्यान रखें। हमने साथ ही साथ इसमें जो हमने टमाटर रखा हुआ था उसे कट करके डाल दिया है यहाँ पे, और इसे भी इन सब के साथ पका लेंगे। हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है और साथ ही साथ इसे बीच-बीच में हमें चलाते भी रहना है ताकि ये जो हमारे मसाले हैं वो नीचे से जल ना जाएं। हमें इसे लगभग पाँच से सात मिनट तक पकाना है ताकि मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मसाले हमारे काफ़ी अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें हमने जो मशरूम और मटर को उबाल के रखा हुआ था उसे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये बेहद ही आसान रेसिपी है, बिल्कुल झटपट बनकर तैयार होती है, बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप इसमें चाहें तो पानी भी डाल सकते हैं। हमने इसे सूखा रखा हुआ है और हम इसे अच्छे से पका लेंगे। और साथ ही साथ हमने इसमें थोड़ी सी बिल्कुल कसूरी मेथी डाला हुआ है, इससे टेस्ट काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। आप ये चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं।
हमें इसे लगभग पाँच मिनट तक पकाना है। और लीजिए, बेहद कम समय में बनकर तैयार है मशरूम और मटर की सूखी सब्ज़ी। आप रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएँ कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई वीडियो आप तक पहुंच पाए। और काइंडली हमें सपोर्ट करें। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। मुझे आशा है आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आएगी।